उदाहरण दस। कौन सा धन छः प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष पश्चात दो हजार आठ सौ नौ रुपये हो जाएगा? उदाहरण दस, हल। यहाँ हमें मिश्र धन जो दिया गया है वह है मिश्र धन बराबर दो हजार आठ सौ नौ रुपये। इसके बाद मूलधन, मूलधन P जो है वो हमें ज्ञात करना है, क्योंकि प्रश्न में कहा गया है कि कौन सा धन छः प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष बाद दो हजार आठ सौ नौ रुपये हो जाएगा। तो दो हजार आठ सौ नौ रुपये मिश्र धन हुआ। मूलधन P हमें ज्ञात करना है और दर जो है, दर आर बराबर छः प्रतिशत वार्षिक, समय एन बराबर दो वर्ष। मूलधन भी हम मिश्र धन के सूत्र की सहायता से ही ज्ञात करेंगे, इसलिए ए बराबर हम लेंगे P एक धन आर बटे सौ पूरे की घात एन। इसमें मान रखते हैं जो राशि हमारे पास है, तो मिश्र धन ए बराबर कितना दिया हुआ है, दो हजार आठ सौ नौ रुपये। पी यहाँ अज्ञात है तो P को हम P के रूप से ही निरूपित करेंगे और एक धन आर का मान छः प्रतिशत है वार्षिक, तो छः प्रतिशत के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे छः बटे सौ और घात एन यानी कि वर्ष दो। इसे हल करते हैं। दो हज़ार आठ सौ नौ पी एक धन, इसे हम लिख सकते हैं हल करने पर तीन बटे पचास, दो के पहाड़े से इसे हम इसे हल कर रहे हैं तो ये हो गया तीन बटे पचास और पूरे की घात यहाँ पर दो। पुनः आगे हल करते हैं दो हज़ार आठ सौ नौ और P गुणित यहाँ पर एक धन तीन बटे पचास को हम लिख सकते हैं तिरपन बटे पचास पूरे की घात दो। आगे हल करते हैं। चलिए, हमें जो समीकरण प्राप्त हुआ था वह है दो हज़ार आठ सौ नौ बराबर P गुणित तिरपन बटे पचास पूरे की घात दो। इसे आगे हल करते हैं तो हमें मिलेगा दो हज़ार आठ सौ नौ बराबर P गुणित तिरपन बटे पचास गुणित तिरपन बटे पचास, क्योंकि घात यहाँ पर दो है। इसे आगे हल करने पर मिलेगा P गुणित दो हज़ार आठ सौ नौ बटे पच्चीस सौ और ये यहाँ पर हमें मिला हुआ है 2809। अब यदि हमें P का मान ज्ञात करना है तो इसे हल करने के लिए पक्षांतर करना होगा। तो उस स्थिति में हमें मिलेगा P बराबर 2809 बटे एक गुणित 2500 बटे अट्ठाईस सौ नौ। इसे हल कर लें तो आप देखेंगे कि ये समान अंक है तो अट्ठाईस सौ नौ एकम अट्ठाईस सौ नौ एकम अट्ठाईस सौ नौ, ये मिलेगा हमें पच्चीस सौ रुपये मूलधन का मान। तो वह राशि हमें ज्ञात हो गई है पच्चीस सौ रुपये, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ रुपये। इस प्रकार प्रश्न हल हुआ।